सावन का महीना पवन क्यों करे शोर? किसी वस्तु से उत्पन्न होने वाले सामान्य आवाज को ध्वनि कहते हैं और जब उसी ध्वनि की तीव्रता ज्यादा हो और उसे सुनने वाले को अच्छी न लगे तो उसे शोर कहते हैं। शोर यानी कि Noise, Noise यानी कि Noise Pollution. लेकिन जब बात ध्वनि प्रदूषण की होती है तो शायद उसे हम गंभीरता से नहीं लेते हैं। इसी लापरवाही का नतीजा है कि आज शोर करने में दिल्ली को दुनिया में 27वें स्थान पर पाया गया है। दिल्ली को लगातार बीमार कर रहा है ये शोर। हाई ब्लड प्रेशर, कान की बीमारियां, मानसिक बीमारियां और चिड़चिड़ापन, इन सब बीमारियों का एक बड़ा कारण है शोर। यही वजह है कि दिल्ली में इसे गंभीरता से लेने की बेहद जरूरत है। नमस्कार, मैं हूं स्नेहा और आप देख रहे हैं The News15. राजधानी दिल्ली में जितना ध्यान वायु प्रदूषण पर दिया जाता है, उतना ही ध्यान ध्वनि प्रदूषण पर भी देने की जरूरत है। शोर बढ़ने का एक सबसे बड़ा कारण है लगातार बढ़ती गाड़ियां। 60% से भी ज्यादा ध्वनि प्रदूषण गाड़ियों के horn, tyre pressure horn, engine और मॉडिफाइड साइलेंसर से होता है। आज दिल्ली में 70 लाख से भी ज्यादा रजिस्टर्ड गाड़ियां सड़कों पर चलती हैं और लाखों की तादाद में एनसीआर और अन्य क्षेत्रों में भी रजिस्टर्ड गाड़ियां आती जाती हैं, जिससे होने वाले शोर का आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। दिल्ली की सड़कें जितनी ही छोटी हैं, उन पर उतना ही शोर है। लोगों का मानना है कि दिल्ली की सड़कों का चौड़ा न होना भी एक कारण है गाड़ियों के शोर का। दिल्ली की सड़कों की चौड़ाई फिलहाल लगभग सात फीसदी है, जबकि दिल्ली जैसे शहरों की सड़कें इलाके के कुल क्षेत्रफल की 20 से 30 फीसदी के बीच होनी चाहिए। सड़कों के लंबे होने की वजह से शोर को रोकने के लिए साउंड बैरियर लगवाना भी संभव नहीं है। हमने इस शोर की वजह तो जान ली, आइए अब जानते हैं कि इतना शोर कैसे कर रहा है लोगों पर असर। हमारी सुनने की क्षमता 90 डेसिबल तक होती है। रिहायशी और शांत इलाकों में इतना शोर असहनीय होता है। ईएनटी स्पेशलिस्ट डॉक्टरों के अनुसार 85 डेसिबल से ज्यादा कोई भी शोर हमारी सुनने की क्षमता को कम कर सकता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार हमें 60 डेसिबल तक ही आवाज़ सुननी चाहिए। 85 डेसिबल से ज़्यादा की आवाज़ अगर 8 घंटे से अधिक सुनी जाए तो इंसान बहरा भी हो सकता है। डॉक्टरों के अनुसार एकाग्रता की कमी होना, हाई ब्लड प्रेशर, चिड़चिड़ापन होना, पल्स रेट बढ़ने से सारी बीमारियों को मुख्य कारण शोर ही है, लेकिन मरीज ये समझ ही नहीं पाते हैं। हर मुश्किल का हल होता है तो इसका हल भी जरूर होगा। आइए जानते हैं कि कैसे कम कर सकते हैं ये शोर। इन दिनों दिल्ली सरकार हर तरह के प्रदूषण को काबू करने में जुटी हुई है। इन तरीकों से किया जा सकता है शोर पर कंट्रोल। दिल्ली के सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषित इलाकों की पहचान करके उन्हें मॉनिटरिंग स्टेशन के तौर पर तैयार करना होगा।
ऐसे स्टेशन से म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, यातायात विभाग, ट्रैफिक पुलिस और पुलिस थाने के साथ वहां होने वाले शोर के आंकड़े रोजाना शेयर करने होंगे। इसी हिसाब से सभी विभागों को शोर कम करने की कोशिश शुरू करनी होगी। सड़कों को बेहतर बनाना होगा, हॉर्न का कम से कम इस्तेमाल, शांत इंजन और टायर वाली गाड़ियों का इस्तेमाल करना होगा। पटाखों से होने वाले शोर के बारे में लोगों को जागरूक करना होगा। गैर जरूरी तरीके से हॉर्न बजाने वालों और मॉडिफाइड साइलेंसर इस्तेमाल करने वालों पर सख्त कार्रवाई करनी होगी। धार्मिक स्थलों पर माइक या लाउडस्पीकर का इस्तेमाल कम करना, डीजे और लाउडस्पीकर के इस्तेमाल पर नियंत्रण। सरकार ने लिए ध्वनि प्रदूषण नियंत्रित करने के लिए कठोर फैसले। राजधानी दिल्ली में ध्वनि प्रदूषण के नियमों के अनुपालन के लिए एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एक कमेटी ने दिल्ली सरकार और स्थानीय निकायों को जीरो टॉलरेंस नीति अपनाने की सलाह दी है। कमेटी ने अनावश्यक हॉर्न बजाने और मॉडिफाइड साइलेंसर के उपयोग के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का सुझाव दिया है। प्रेशर हॉर्न का इस्तेमाल करने पर दस हजार रुपये का जुर्माना, नो हॉकिंग जोन में हॉर्न बजाने पर दो हजार रुपये का जुर्माना लिया जाएगा। एनजीटी का मानना है कि एक बार में किसी एक फैसले से बढ़ते ध्वनि प्रदूषण को रोक पाना संभव नहीं है। इसके लिए लंबे समय तक काम करने वाली रणनीति पर काम करना होगा। अथॉरिटी ने कहा है कि वाहनों के शोर को कम करने के वैकल्पिक उपायों जैसे पेड़ लगाना, जागरूकता, टायर और वाहनों की मरम्मत, वाहनों की गति में कमी, सड़कों की स्थिति के साथ ही पटाखे और अन्य शोर करने वाले कारकों पर मुकदमे किए जा सकते हैं। लोगों को जागरूक करने के लिए लाया गया एक ऐप। ध्वनि प्रदूषण बढ़ाने का एक कारण लोगों में जागरूकता न होना भी है। लोगों को जागरूक करने के लिए नीरी यानी कि national environmental engineering research institute ने एक ऐप लॉन्च किया है, जिससे हम घर बैठे ही अपने आसपास के शोर को पता कर सकते हैं। इस ऐप का नाम नॉइस ट्रैकर है, जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप के जरिए आप अपने फ़ोन के माइक्रोफोन का इस्तेमाल कर शोर माप सकते हैं। अब तक दस हज़ार से भी ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर चुके हैं। अब इतना कुछ जान लिया है तो आइए जान लेते हैं कि किस एक्टिविटी से डेसिबल में कितनी आवाज़ होती है। तेज बातचीत 60 to 70 decibel, siren 110 to 129 decibel, bike 80 to 110 decibel, movie theatre 75 to 104 decibel, earphone headphone 75 to 136 decibel, sports event 90 to 110 decibel, पटाखे 140 to 160 decibel, modified silencer 120 to 130 decibel. इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बाकी ये खबर लिखी है हमारी साथी अदिति पांडे ने। बाकी देश दुनिया की और खबरें जानने के लिए देखते रहिए The News15. अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलिएगा।